हेलो स्टुडेंस वेलकम बैक टो वर यूट्यूब चैनल तो आज का हमारा सब्जेक्ट है टेक्सोनामी और फिन फिश और यह पार्ट फोर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ेंगे फिश बॉडी शेप्स के बारे में तो यह सारे जो डायग्रामस आप देख र हम मून फिश में देखते हैं फ्लॉडर्स में देखते हैं तो उन सब के जो शेप्स होते हैं उसे हम कंप्रेसिव फॉर्म शेप्स बोलेगे तैन इस डिप्रेसिव फॉर्म यानि कि जो स्केट्स होते हैं रेस होते हैं उसके जो शेप्स होगे वह डिप्रेसिव फॉर्म हो तर तनिफर्म आप शेप हमें यूजियली बदीन फिश देखने को मिलता है जेटीफर्म आप आप सब्सक्राइब को फिश में में पड़िते हैं और फॉर्सली अब्सक्का लाथ प्शेप यूजिसे फॉर्फफ वर्फिश देखते हैं most of the fishes they are usually fusiform the fusiform body includes very streamlined and torpedo shape so the fusiform body will also be called torpedo shape and the body will be streamlined so streamline that is the body of water will be very good next leaves in open water and often have tail fins that are deeply forked to enable fast swimming तो ये जो fish होगी वो यूजवली open water में रहेगी और उसकी जो tails और fins होगी वो highly forked shape होगी तो जो fins के shape होगा जैसे कि हम ये diagram में देखते है जो codal fin है उसका shape बहुती ज़्यादा forked shape है तो वो fogged shape होगा ताकि वो बहुती ज़्यादा fast swimming कर सके Some examples of fusiform fish includes tuna, moose, shark, stripted, bass, मैकरल एंड स्वहु फिश तो यह सब्सक्राइध फिश के केगसम्पल सह सेकर कमपराशिव फ़र्म किस आरकंपरेस्ड लेटरली फ्पाश कहरा थापिक है मेन मैनि स्पेशिस औफ रीप फिश मून फिश एंड फ्लॉडर तो जो कॉंपरेसिफ फिश है वह यूज़ली कॉंपरेस्ट होगी लेटरली मतलब दोनों साइट से वह कॉंपरेस्ट होगी और हम अगर उपर से देखेंगे तो वह फिश बहुत ही ज्यादा थिन होगी इसलि नारो पलेस। तो वह बहुत ही ज्यादा पतली होगी इसलिए वह नारो प्लेस में हमें ज्यादा देखने को मिलेगी और जो उसके स्वीमिव यूट थोड़े ही टाइम के लिए बहुत ज्यादा फास्त होगा एंद इन वह अपनी नार्मल स्पीड में होगे और वह यूज देखने को मिलती है कि यह संधिक ओरन तो यह यह सारे सब्सक्दित सहरे सब्सक्तित या फिर स्केवेंजर्स होगे जो इंधिक और्गनिजम को फीड करते है तो प्रॉपल थेमसेज दे मुव देर फिन इन अप एंड डाउन मोशन सीमिलर टू बॉर्ड फ्लैपिंग इस विंग तो यह फिश होगी वह अपनी टेल फिन को जो यह हम देखते है उसको इस वेल पर अप और डाउन मोशन में उसको मूव करेगी जैसे कि बॉर्ड अपने विंग्स को फ्लैप करती है एक्जामपल ऑफ डिप्रेसिव फिशिस इंक्लूद स्केट्स रे टोड फिश गूस फिश एंड इंजल शार्क्स तो यह सारे डिप्रेसिव फिशिस के एक्जामपल्स है नेक्स्ट इस एंगुली फॉर्म और अलसो कोल्ड इल लाइक फिशिस तो उसे इल लाइक फिशिस भी बोलते हैं तो यह फिश की जो बॉड़ी होगी वह इलाउंगेटेड होगी ब्लंट या फिर वेज शेप उसका हैड होगा या फिर टैपरिंग और रांडेड टेल होग जैसे हम यह फोटो में देख सकते हैं तो कभी-कभी इस पिश में बहुत जादा लॉंग और डॉर्सल और अनल फिन होगी या फिर कम्प्लेटली उसके पास कोई पैड फिन ही नहीं होगी तो इसका जो यह बॉड़ी शेप है उसी के वाज़े से वह जो वाटर करेंट से उसको बहुत ही इजीली कट कर सकती है ताकि वह वाटर में अपना मुवमेंट कर सके हो एंगलिवों फिशेगायर म do we kpin में तो यह सारे एंगलिव फिर्फां के एंगड़ी फंपल्स है टैन फिलिव वॉर्म हम डाक्राम में नेक्टी पदलि है तो 19 to your a उन्गोलिफॉन फिलिफंभी तो जसे कि हमने एंगोलिफ्ण में देखा आउं sam के长 의 में चोष्प ऐंवी इंडलॉबूरी में बहुता है वह बहुत जादा कि dau softly जैसे, slip eels and pipe fish are examples of philiform fish, तो यह दोनो philiform fishes के examples है, then tenniform, the tenniform fishes are ribbon shaped and laterally compressed, तो यह जो tenniform होगे वो ribbon shaped होगे, जैसे हम ribbon fish देखते हैं, बस उसी shaped के होगे और laterally compressed होगे, this shape is useful for hiding in crevices and no role in fast swimming, तो यह जो shape होगा, वो usually hiding के लिए होगा, उसका कोई swimming में कोई role नहीं होगा, some tenniform fishes include orfish, gunnels, etc, तो यह साड़े examples है, then segety form, these fishes are arrow shaped and look somewhat similar to fusiform fishes, तो यह shape, तो यह जो shape है, वो fusiform जैसा दिखेगा, बट उसका जो fish का shape है, वो usually arrow shape होगा, often segety form fishes are light and wet predators, only able to swim quickly in very short bursts, तो यह जो fish होगी, वो एक साथ बहुत ज्यादा fast swimming नहीं कर पाएंगे, वो बस थोड़े ही time के लिए swimming कर पाएंगे, और वो usually predators है, तो, these fishes include guard, pigreel, pike and barracuda, तो यह सारे इसके examples है, then, globiform, तो globiform fishes are very round, तो यह जो fish होगी, वो बहुत ज्यादा round होगी, they are slow swimmers and some species have modified their fins to use for walking across the bottom of their environment, तो यह जो fish है, वो usually बहुत ज्यादा slow swimmers है, और यह species में अपनी जो fins है उसको modify करके उसको अपने लिये walking की जैसे use करते है जैसे हमारे legs है वैसे वो अपने fins को modify किया है उसमें ताकि वो walk कर सके bottom environment में because of the slow speed many globiform fishes employ different strategies such as poison, sharp barbs और sophisticated camouflage in order to prevent themselves from predators तो इसकी जो slow speed है उसकी वज़से बहुत ही ज्यादा globiform fishes में एक defense mechanism है जैसे कि हम देख सकते है पौफर फिश में उसके जो body में बहुत ही ज्यादा pointed sharps हम देख सकते है बस बैसे ही globiform fishes में एक defense mechanism set है जैसे कि हम camouflage देख सकते कि वो अपना color change करेगा ताकि कुछ predator उसे देखना सके globiform fishes includes frog fish, lump fish and puffer fish तो यह सारे examples है so this was it for our today's video thank you so much you can also follow us on our instagram page we are posting our notes of our video and also you can go on telegram and join our channel where you can get nice quality notes as in form of pdf so go and join our channel and do subscribe to our channel if you are new to this we will be uploading many more videos of the fishery science courses thank you so much happy learning you